Hi guys, welcome back to your favorite platform for COET preparation, COET study capital, मैं हूँ आपके English की mentor, series चल रही थी हमारी 5 minutes to pro, that is 5 minutes to pronunciation, जिसका था हमारा day 11th, जहां हम लेंगे 5 minutes में only 10 words, देखेंगे उसकी spelling, उसका meaning, and the most important factor उसकी pronunciation. जल्दी स्टार्ट करते हैं, the first word we have got is, नास्टोपाथी, मैं नास्टोपाथी ये पहली बार सुना है, meaning देख लेते हैं, fear of returning home, घर जाने से किसको डर लगने लगा आजकल, वो तो तब ही होता है, जब आपने बाहर कुछ शरारत कियो और घर वाले कॉल करके बोले, अच्छा स सुनो, काओ, घर आओ, भाई उस टाइम जो पहनिक अटाक अथा है, इतने जादा एंग्जियस हो जाते हैं हम लोग, कि अरे बापरे क्या पता चल गया ममी को, क्या पता चल गया पापा को ऐसा, क्या कर दिया हमने, सबसे पहला शक्ना फिर फ्रेंड्स पहीं जाता है, इसक कि आप एक इन्वार्मेंट में अगर बहुत दिन तक रहे हो, आपको फिर चेंज करना है, बेसिकली होस्पिटल अस प्लेस, तो आप जब घर जाते हो, आपको थोड़ा सा अजीब लगता है, मेरा परस्नल एक्स्पीरियंस नहीं है, और आप लोगों का भी यही प्रे रहे नहीं है, नहीं देखा है, कुछ नहीं, तो प्रिजन से भी आपको थोड़ा सा में भी डिसकंफर्ट हो सकता है कि लाइक बेजती हो जाएगी, या फिर मिस्ट्रीटमेंट फ्रम ओन फामिली मेंबर्स वो भी एक फाक्टर हो सकता है, नेक्स वर्ड वर्ड वी हाव गॉट अक्रोफोबिया क्या होता है माम, फिर अफ हाइट्स, जिसको एक्स्ट्रीम फिर होता है हाइट्स से, उन लोगों को अगर आप 10th फ्लोर पे भी छड़ा दोगे तो उनको डर लग जाएगा, उनको बोलते, उस फिर को बोलते अक्रोफोबिया और जो पीपल जिने आप्रोफोबिक, ऑल्राइट, एक्रोफोबिक, एक्रोफोबिया, ओलराइट, इम्मो्तालिटी, ये वर्ड कही न कही सुनाई होगा, जो कभी मर ही नहीं सकता है, जिसके डेथ ही कभी नहीं हो सकती, इम्मोर्टेबल, अमर जो है, ठीक, Covivial, next word we have got is Covivial, that is friendly, lively and enjoyable. ठीक है, जो बहुत जादा friendly है, lively है, social butterfly, that person, he, she or them, they are called Covivial. ठीक, next word we have got is versatile, माम वर्साटाल सुना सुना लग रहा है, हाँ भाही, सुना सुना होगा, बहुत लोगों को इसका मतलब भी बता होगा. Able to adopt, adapt or be adapted at different functions or activities. बेसिकली, जो लोग बहुत अच्छे से adapt कर लेते किसी situation को, बहुत जल्दी उस situation में धल जाते हैं, involved हो जाते हैं, अगर कोई involvement है, कोई activity है, basically all-rounder हम बोल सकते हैं. The person who is an all-rounder, कि भाही, वो कहीं में adapt कर सकते हैं, कहीं भी survival हो जाएगा, उनका बहुत जल्दी वो घुल में जाते हैं, they are called versatile. Next word, stoical, stoical क्या होते हैं, enduring pain और hardship without expressing, कोई भी pain है, like बहुत जादा situations हम, imagine भी नहीं कर सकते हैं, कुछ लोग, they have been through, और they are going through such a phase, की मतलब, ऐसा भी हो सकते हैं, family support नहीं है, या फिर, हमारे पास यार comparatively फिर भी बहुत अच्छे resources हैं, और हमें इसके लिए, ओवेसी बात है, grateful होना चीए, बट हमें realize नहीं होता है, बट ऐसे बहुत सारे लोग हैं, in the world, जो एक वक्त की रोटी के लिए भी तरसते हैं, ठीक है, so, या फिर mental pressure भी, अभी new, हमारा अच्छा है की awareness हो रही है, that mental health भी, आपकी well-being, आपकी mental well-being है, वो भी सही होनी without expressing it, आप किसी को दिखानी रहे हो, चुब-चुब के रो रहे हो, या चुब-चुब के आप regret कर रहे हो, या something like that, आप express नहीं कर रहे हो, that's called stoical, right, next word we have got here is, scindulation, अब माम इसका थोड़ा सा spelling भयंकर लग रहा है, भयंकर लग रहा है, notebook जो आपकी है, nose जो आप बनाते हो, उसमें write down करो, मतलब क्या होता है, sparkling और shining brightly, जो चीज़ बहुत जादा, shine करती है, sparkle करती है, वही बहुत दें, अब माम यह क्या बवाल है, आप इतने बड़े- बड़े words लेके आ जाते हो, और खुद ऐसे ही बोल देते हो, यह क्या बवाल चीज़ है, इसका pronunciation, anti-vivisectionist, आप देखो, तोड़ तोड़ के बोलोगे, तो आपके लिए भी convenient रहेगा, याद करने के लिए भी, और साथ में आप meaning भी decode कर जाओगे, जो मैंने word root का concept बताया थ वो अगर आप तोड़ तोड़ के कोई बहुत जादा लंबा word है, उसको तोड़ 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 पहले, आपके pronunciation के लिए एक तो सही चीज हो जाएगी, और maybe, might be possible है कि आप उसका meaning भी catch कर जाओगे, इसका pronunciation क्या है, anti-vivisectionist, यह क्या होता है, अप people who speak up for the thing कि हमें animals वगेरा पे या जो भी living beings है, let it be plants, plants पे भी होते हैं, plants are also considered living beings, ठीक है, और बहुत सारे plants तो even extinct हो चुके हैं, एक तो मारा pollution आउपर से उसको जो भी plants, rare plants है, उसको पकड़ पकड़ के आप एक्सपरिमेंट कर रहे हो, तो the person who opposed this idea कि हमें चुहू, नहीं बोल उसको आप एक्सपरिमेंट करते हो, so उस चीज को यह लोग जो होते हैं, एंटी विवी सेक्शनिस, these people, they oppose the thing, तो यही है इसका basic meaning, next word we have got is, revitalize, मैं, revitalize क्या होते हैं, to restore something or giving new life, किसी चीज को आप रिवाइफ कर रहे हो, कोई like death हो गया तो कोई plant वगेरा, आप उसको वापिस रिवाइफ कर रहे हो, उसको रिस्टोरेशन कर रहे हो, that's called revitalize, the last word of day 11th, day 11th चल रहे हैं हमारा, day 11th है, last word of day 11th, we have got is sophisticated, sophisticated, sophisticated सबने सुना होगा, इसकी spelling देख लेना, काफी common word है, CET 2023 में ये एक shift के paper में भी आया था, तो ऐसे words को आपको धियान रखना है, basic meaning क्या होते है, intelligent औ presence of mind, the person who is intelligent, बहुत जादा जानते हैं, बहुत जादा knowledge है उनके पास, या presence of mind उनका बहुत अच्छा है, those people, they are called sophisticated, elegant people basically, जो काफी जादा elegant होते हैं, बहुत जादा sophisticated, उसको हम as a term use कर सकते हैं, तो आ गई हमारी thank you की slide, करना क्या है, सबसे पहले notes revise करना है, अब ये नहीं कि मा हाते जा रहे हैं, notes revise भी करने हैं आपको, साथ साथ उसका जो pronunciation एक बार खुझ से बोलके देखता है, कि आप कहां अटक रहे हो, आपको कहां problem आ रही है, और channel के लिए क्या करना है, like कर देना है वीडियो को, share कर देना है, comment कर देना है, क्योंकि माम review चाहती है आप लोगों से ठीक review मेरे को पका पका चाहिए, कि माम आप क्या पढ़ा रहे हो, हमें समझ आ रहा है, समझ नहीं आ रहा है, words आप difficult ला रहे हो, ठीक ला रहे हो, paste तेज करनी है, क्या करनी है, जो भी आपके reviews है, जो भी आप बोलना चाहते हो, comment section खुला है, आराम से बोलू, channel को subscribe कर देना, bell notification का जो, bell notification जो है उसको on रखना, नहीं तो update आएगी, आप miss करोगे, फिर exam में जाखे रहोगे, ठीक है, ऐसा नहीं करना है, so that is it for today guys, thank you and have a good day ahead.